यदि 851 को एक बटे दो, दो बटे तीन और तीन बटे चार के अनुपात में तीन भागों में विभाजित किया जाए तो पहला भाग क्या होगा? तो जब भी कभी रेशियो हमारा फ्रैक्शन में होता है तो इसको हम कैसे चेंज करते हैं, तो ये देखो one by two ratio two by three ratio three by four. तो जो नीचे हमारा डेनोमिनेटर में होता है, जो हर होता है, उनको हम क्या करते हैं, उनका एलसीएम लेते हैं। दो तीन चार, इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह। ठीक है, अब बारह से वन बाई टू से डिवाइड कराओ कितना आएगा, बारह को वन बाई टू से डिवाइड करोगे छह आएगा। बारह को तीन बटे दो बटे तीन से करोगे, यहाँ पर फ्रैक्शन करोगे तो यहाँ पर आएगा कितना, तीन चौको बारह, चार दूनी आठ, और यहाँ पर करोगे चार तिया बारह, तीन त्रिका नौ, यानी आपका जो यहाँ पर तीन जो नंबर के रेशियो होंगे वो एक्चुअल में रेशियो होगा छह आठ नौ। ठीक है, अब छह आठ नौ में आपको डिवाइड करना है कितना, 851 रुपए। तो हम अगर यहाँ पर रेशियो को सम करें, रेशियो कितना आएगा, छह प्लस आठ चौदह, चौदह और नौ कितना आ जाता है, तेईस आता है। यानी तेईस वाली वैल्यू आपको दे रखी है, तेईस रेशियो की वैल्यू कितनी है, 851। तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तेईस से हम डिवाइड करेंगे, तेईस तिया उनहत्तर आएगा यहाँ पर, और उनहत्तर को हम यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो मेरे पास सत्तर, एक सौ पंद्रह, यानी ये बनेगा एक सौ इकसठ, यानी आपके पास ये सोलह बचेगा। अब देखो तेईस से हम कितने डिवाइड करें, तीन की टेबल में एक यूनिट पर कब आता है, सात बार, सात बार अगर हम डिवाइड करेंगे तो तीन सत्ते इक्कीस, यानी सात से हम डिवाइड करें, सात तिया इक्कीस, सात दूना चौदह, दो सोलह, बिल्कुल पूरा पूरा ही डिवाइड हो रहा है। तो एक वाली वैल्यू सात सैंतीस आ गई। तो पूछा पहला भाग क्या होगा, पहला भाग हमारा कितना है, छह है, तो मल्टीप्लाई इसमें कर दो छह से, इंटू छह कराओ, कितना आएगा, छह सत्ते बयालीस, और बयालीस एक ऑप्शन देखोगे एक ही ऑप्शन में दो है यूनिट पर, बाकी किसी में है नहीं, ऑप्शन पहला टिक करो निकल जाओ।